नमस्कार, स्वागत है आपका Newz World India में। मैं हूं आपके साथ भारती सिंह।
नमस्कार, मैं हूं आपके संग प्रद्युम्न शर्मा। एक आम आदमी से शिक्षक, प्रोफेसर, सांसद, वित्त मंत्री और फिर राष्ट्रपति रहे हैं प्रणब मुखर्जी। और अब उनकी एक बुक जो है वो सामने आ गई है जिसका नाम है the presidential year, जिसमें उन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें लिखी हैं और साफ तौर पर काफ़ी सारी चीज़ों का जिक्र भी किया है, चाहे वो कांग्रेस का नेतृत्व रहा हो या फिर नोटबंदी के समय की समय सीमा रही हो। तो भारतीय, जिस तरीके से अब उनकी बुक सामने आई है, क्योंकि बीते साल उनकी मृत्यु हो गई थी ब्रेन सर्जरी के दौरान, ऐसे में उन्होंने ये साफ तौर पर उस बात का जिक्र किया है कि जो करिश्माई कांग्रेस जिसको करिश्मा अपना मानती थी वो 2014 में वो भूल गई थी, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं उसको हार का सामना करना पड़ा, क्योंकि उसमें कहीं ना कहीं उन्होंने नाम तो नहीं लिया, लेकिन उसमें यह जिक्र किया गया है कि जो लोग थे उस समय के उनमें घमंड ज्यादा आ गया था।
बिल्कुल जी, बिल्कुल प्रद्युम्न, जैसे ये बुक सामने आई है The presidential years, इसमें प्रणब मुखर्जी ने, प्रणब दा ने खुद सारी चीज़ें लिखी हैं और उसमें जब उन्होंने ये मेंशन किया है कि एक जो एक नेतृत्व है वो कांग्रेस के ऊपर से हट गया, तो उन्होंने साफ तौर पर एक बात कही, उन्होंने ये भी कहा है उसमें कि जब से वो प्रेसिडेंट बने, जैसे ही उन्होंने प्रेसिडेंट की कुर्सी संभाली, उसके बाद से ही कांग्रेस के पास नेतृत्व कोई अच्छा नहीं रहा।
हम्म। जी। जी।
और उन्होंने सोनिया गांधी पर सीधे तौर पर निशाना साधा, उन्होंने सीधे तौर पर मनमोहन सिंह के ऊपर निशाना साधा।
हम्म।
उन्होंने ये भी कहा कि उस बुक में मेंशन है कि कुछ लोगों का यह भी मानना था कि 2004 में अगर वो प्रधानमंत्री बनते मनमोहन सिंह की जगह पर, तो 2014 का जो लोकसभा चुनाव हुआ वो लोकसभा चुनाव कांग्रेस नहीं हारती।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उनका खासा जो फोकस रहा इस बुक में वो कांग्रेस की नाकामी पर रहा और उन्होंने ये बात कहने की कोशिश की कि अगर वो प्रधानमंत्री बनते तो शायद आज जो कांग्रेस की स्थिति है वो अलग होती। नेतृत्व की कमी जो है वो उन्होंने बताई, जो कि अब देखी भी गई है कि अब जितनी भी चर्चाएं होती हैं, तमाम चीजें जब देखी जाती हैं, तो हर बार ये कहा जाता है कि नेतृत्व की कमी है कांग्रेस में।
जी। हम्म। कहीं ना कहीं उसमें उन्होंने ये भी जिक्र किया है कि जिस तरीके से 2014 में चुनाव हुए तो नेतृत्व की कमी रही और अपने आप को ज़्यादा बलवान दिखाना या फिर अपने आप के ऊपर घमंड करना, वो भी एक 2014 की हार का मुख्य कारण रहा है।
हम्म
उसमें यह भी जिक्र किया गया है जिस तरीके से हमारे पास पूरी उनकी बुक अब सामने आ चुकी है कि जिस तरीके से 2014 में वो हारे, लेकिन जब नोटबंदी हुई तो ऐसे में वो राष्ट्रपति थे, राष्ट्रपति के दौरान भी उनसे तो ये तक पूछा भी नहीं गया, ना उनको ये जानकारी पहुंचाई गई कि भाई नोटबंदी हो रही है।
बिल्कुल। हम्म बिल्कुल साफ तौर पर उन्होंने ये बात कही है कि जब नोटबंदी हुई तो उनसे कोई जिक्र नहीं हुआ, कोई बात उनसे नहीं हुई।
हम्म। हम्म।
और ये बहुत अहम हो जाता है प्रद्युम्न कि कैसे एक प्रेसिडेंट देश का, उसको पता ही नहीं है कि नोटबंदी होने वाली है, देश की करेंसी ही बदलने वाली है, तो ये बहुत अहम था।
जी। हम्म। हम्म।
साथ ही उन्होंने इस बात को सामने रखते हुए एक व्यंग जो है वो प्रधानमंत्री के ऊपर जरूर डाला है, प्रधानमंत्री मोदी के ऊपर, कि प्रधानमंत्री को पुराने जो प्रधानमंत्री हैं उन सबसे सीखने की जरूरत है।
हम्म। हम्म। हम्म।
कभी उन्होंने जिक्र नहीं किया नोटबंदी के लिए, उन्होंने खुद से फैसला ले लिया, चाहे वित्त मंत्री उनके उनके संज्ञान में रहे हो उस वक्त, उन सब चीजें उनके वित्त मंत्री के संज्ञान में नोटबंदी की बात रही हो, लेकिन प्रेसिडेंट होने के नाते उनका ये कहना साफ तौर पर सही भी ठहराया जा सकता है कि उनकी भी नॉलेज में ये चीजें होनी चाहिए थी।
हम्म। हम्म। जी। उन्होंने अपनी इस बुक में भी जिक्र किया है कि तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जब थे तो पाक नेपाल के, माफ़ कीजिए, नेपाल के राजा ने, वीर विक्रम जिनका नाम था, उन्होंने ये चीज़ प्रस्ताव जवाहरलाल नेहरू के सामने रखा था कि नेपाल को भारत से जोड़ा जाए, लेकिन जवाहरलाल नेहरू ने इस बात को बिल्कुल साफ तौर पर खारिज कर दिया था और इस बात का जिक्र किया था कि उसको स्वतः छोड़ देना चाहिए और उसको भारत में नहीं शामिल होना चाहिए। तो कहीं ना कहीं इस बात का भी उन्होंने जिक्र किया है कि जब अगर वो मान जाते तो आज भारत का हिस्सा नेपाल हो जाता।
बिल्कुल, और ये अहम इसलिए हो जाता है क्योंकि उन्होंने वो पूरा दौर देखा है, उन्होंने वो पूरी चीज़ें समझी हैं। जो उस वक्त के राजा थे नेपाल के, त्रिभुवन वीर विक्रम शाह, उन्होंने ऐसा कहा गया है प्रणब दा के बिहाफ से कि अगर उस समय जिस तरीके से इन, उनके जो राजा थे नेपाल के, उन्होंने पूरी तरीके से थाली में परोस के जो है वो नेपाल को दे दिया था जवाहरलाल नेहरू के सामने कि हम आपके साथ जुड़ना चाहते हैं।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
लेकिन प्रधानमंत्री उस वक्त ये चाहते थे कि नेपाल जो है वो एक स्वतंत्र एक स्वतंत्र देश रहे।
हम्म।
तो ऐसे में उनकी ये सोच थी कि नेपाल में, और साथ में ये भी कहा जाता है, बड़े लोग ये भी कहते हैं, जो बड़े डिप्लोमेटिक लोग हैं वो ये भी कहते हैं कि डिप्लोमेटिक तरीके से ही जवाहरलाल नेहरू ने इस पूरे मुद्दे को देखा और हर बार नेपाल को उन्होंने उस वक्त जो है वो ड्रामेटिक तरीके से नहीं, डिप्लोमेटिक तरीके से देखा। और साफ तौर पर यह भी कहा गया उनकी किताब में the presidential years में कि अगर उस वक्त इंदिरा गांधी जवाहरलाल नेहरू की जगह प्रधानमंत्री होती तो वो कभी ऐसा मौका गवाती नहीं, क्योंकि उन्होंने जब पहले की पहले का भी जिक्र किया, और ये जो उन्होंने जिक्र किया है ये उन्होंने अपनी अपनी बुक के चैप्टर नंबर 11 में ये जिक्र किया है कि प्रधानमंत्री जो है वो उन्होंने नेपाल को अपने अपने देश में मिलाने से मना कर दिया था, क्योंकि वो ये चाहते थे कि नेपाल जो है एक स्वतंत्र राज्य रहे।
जी। हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म।
तो बहुत अहम हो जाएगा कि इस तरीके से ये बात खुद प्रणब दा कहते हैं, क्योंकि वो उस वक्त प्रेसिडेंट, मतलब उन्होंने अपनी प्रेसिडेंट अपनी बुक में ये सब चीजें मेंशन की हैं।
जी।
उन्होंने अपनी सारी बातें जो वो सोचते हैं, चाहे वो कांग्रेस के अगेंस्ट हो या कांग्रेस के फेवर में हो या बीजेपी के अगेंस्ट या फेवर में हो, उनका साफ तौर पर यह कहना है कि हर प्रधानमंत्री की अलग अलग, उन्होंने हर प्रधानमंत्री को अलग अलग तरीके से डिस्क्राइब करते हुए बोला है कि हर प्रधानमंत्री की अपनी अपनी रणनीति हो सकती है, अपना अपना तरीका हो सकता है सोचने का, चाहे वो उसी की पार्टी से अलग क्यों ना हो, वो उसी की पार्टी से अलग क्यों ना जा रहा हो, लेकिन फिर भी सबका अपना एक तरीका है।
हम्म। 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 हम्म।
प्रधानमंत्री के लिए उन्होंने साफ तौर पर कहा कि प्रधानमंत्री को पुराने प्रधानमंत्रियों से सीखने की जरूरत है।
बिल्कुल, जिस तरीके से आप जिक्र कर रहे हैं कि प्रणब मुखर्जी की जो किताब सामने आई है उसमें बहुत सारी चीज़ें लिखी गई हैं, क्योंकि उन्होंने साफ तौर पर अपनी पार्टी कांग्रेस का भी उन्होंने ये जिक्र किया था कि जिस तरीके से करिश्माई नेतृत्व जो कांग्रेस लगातार करती हुई आ रही थी, जो सोच उसके अंदर बैठ गई थी, वो 2014 में वो भूल गई थी और घमंड कहीं ना कहीं आ गया था, तो उनको पटकनी खानी पड़ गई थी। 2014 में उनकी पार्टी नहीं, सरकार नहीं बना पाई थी।
जी।
ऐसे में कहीं ना कहीं बहुत सारे बड़े सवाल भी यहाँ पर खड़े हो जाते हैं कि जिस तरीके से करिश्माई नेतृत्व भूल गए, और उन्होंने इस बात का भी जिक्र किया है कि नोटबंदी के दौरान उनको पूछा तक नहीं गया और उन्होंने ये भी जिक्र किया है कि जिस तरीके से बीजेपी सरकार काम कर रही है तो कहीं ना कहीं उनमें भी घमंड है। तो उन्होंने कई सारी चीजें हैं जिसमें इस बुक में उन्होंने जिक्र की है। ऐसे में सबसे बड़ी चीज़ तो ये हो जाती है कि जिस तरीके से सोनिया गांधी पर भी उन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें बोली हैं और ये भी कहा है, नाम तो नहीं लिया लेकिन कहीं ना कहीं इनडायरेक्ट वे में उनको बोला गया है कि वो घमंड था, वो एक लहजा नहीं था जिस तरीके से एक पार्टी को चलाना चाहिए, नेतृत्व की कमी आ रही थी, तो उसका जो भुगतान करना पड़ा कार्यकर्ताओं को और नेताओं को वो 2014 में हो गया और उसके बाद से आज ये समय है कि इतना साल हो गए सरकार नहीं बन पा रही है।
बिल्कुल, और कांग्रेस उनका साफ तौर पर कहना यही है उसमें, उस किताब में, कि अगर किसी ने इस पूरी चीज़ का भुगतान किया तो वो सिर्फ कांग्रेस पार्टी ने किया, ना कि एक व्यक्ति विशेष ने किया है।
हम्म। हम्म।
अच्छा, ये कहा जाता है, विशेषज्ञ जो हैं वो ये मानते हैं कि अगर प्रधान जो भी हुआ, यानी कि मनमोहन सिंह अगर प्रधानमंत्री बने और उस समय पे प्रणब मुखर्जी अगर प्रधानमंत्री नहीं बने तो उसके पीछे बहुत बड़ा रीजन सोनिया गांधी ही थी।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
सोनिया गांधी नहीं चाहती थी कि वो, सोनिया गांधी ने साफ तौर पर कहा था कि आपको हम दूसरी अच्छी अच्छी पोजीशन देंगे पार्टी में, आप जो है वो मनमोहन जी जो है वो बनेगी प्रधानमंत्री, बनेंगे प्रधानमंत्री।
हम्म।
तो ये बहुत अहम हो जाता है कि आपके जो पार्टी का जो जो पार्टी को देख रहे हैं, जो अध्यक्ष तौर पर भी देख रहे हैं, वो सभी क्या डिसीजन लेते हैं वो बहुत अहम हो जाता है।
हम्म।
लेकिन आप एक व्यक्ति विशेष होने के नाते जब आप अपनी किताब लिखते हैं तो आप उसमें मेंशन कर सकते हैं और आपकी बात बहुत अहम हो जाएगी, क्योंकि आप फॉर्मर प्रेसिडेंट रहे हैं, तो ऐसे में आप जो बातें अपनी किताब में लिखते हैं वो बहुत अहमियत रखते हैं, क्योंकि आपने वो सारी चीजें जी हैं, वो सारी चीजें आपने देखी हैं, तो बहुत अहम जो है उन्होंने बातें लिखी हैं।
हम्म। जी। बिल्कुल भारती, जिस तरीके से आप जानकारी हमारे दर्शकों तक पहुंचा रही हैं उसमें साफ तौर पर एक चीज मैं जरूर ऐड करूंगा कि जब इंदिरा गांधी की हत्या हुई थी उसके बाद प्रणब मुखर्जी का नाम ही सबसे ज्यादा सामने आ रहा था कि उनको ही अगला प्रधानमंत्री बनना चाहिए, लेकिन राजीव गांधी बीच में आए और उन्होंने प्रणब मुखर्जी का नाम हटाकर अपना नाम आगे रखा, जिसके बाद गांधी परिवार का एक और शख्स प्रधानमंत्री बना और उसके बाद उनका नेतृत्व जरूर उससे वहां से कम हो गया था, उन्होंने उसके बाद पार्टी भी छोड़ दी थी, लेकिन उसके बाद उन्होंने अपना कर्तव्य जरूर निभाते रहे और आज राष्ट्रपति वो पहले उस बीते समय में रहे थे, लेकिन 2020 में अगस्त के महीने में ब्रेन सर्जरी के दौरान उनकी मौत हो गई थी। लेकिन जब उनकी ये बुक सामने आई है तो आरोप प्रत्यारोप का दौर भी यहां पर देखने को मिला है और राजनीतिक गलियारे जो है उसमें जरूर हलचल हो गई है, क्योंकि काफी अहम चीजें उन्होंने यहां पर लिखी है, चाहे वो नोटबंदी हो या फिर जिस तरीके से उन्होंने ये भी लिखा है कि नरेंद्र मोदी सरकार अपने पहले कार्यकाल में संसद को सुचारू रूप से चलाने में विफल साबित हो रही है।
हम्म। बहुत सी बातें उन्होंने लिखी हैं और उन सब बातों पे कंट्रोवर्सीज होना वो एक अलग चीज़ है, लेकिन इस किताब के रिलीज होने से पहले ही बहुत कंट्रोवर्सीज हो गई, जहां पर अगर हम उनके खुद के प्रणब मुखर्जी जी के, अगर हम उनके बेटे की बात करें, उनकी बेटी की बात करें, तो साफ तौर पर उनकी आपस में ही थोड़ी चीज़ें बिगड़ी हुई थी, जिसके चलते अभिजीत मुखर्जी जो कि उनके बेटे हैं, उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि जब तक मैं पर्सनली लिखित में ना दे दूं कि इस बुक को परमिशन मिले रिलीज होने की, तब तक नहीं होना चाहिए।
जी। हम्म। जी। हम्म।
ऐसे में उन्हीं की बेटी ने, शर्मिष्ठा मुखर्जी ने ये बात कही कि सस्ती राजनीति और सस्ते सस्ती पहचान पाने के लिए जो है इस तरीके की बातें नहीं की जानी चाहिए।
जी। हम्म।
उन्होंने खुद अपने भाई के ऊपर सवाल उठाए।
हम्म।
तो न सिर्फ बुक के अंदर बल्कि किताब के बाहर भी, जब किताब रिलीज होने वाली थी, तमाम कंट्रोवर्सी से निकलने के बाद जो है ये किताब रिलीज हो पाई है और बहुत ही पसंद जो है वो लोगों की इसमें दिखाई दे रही है, क्योंकि बहुत दिलचस्पी लोगों को, अगर आप लोगों की अगर किसी की भी दिलचस्पी पॉलिटिक्स में बहुत है तो मुझे लगता है प्रणब मुखर्जी की किताब आपके लिए बहुत अच्छी साबित होने वाली है और बहुत अच्छी किताब जो है वो है ये।
हम्म। हम्म।
और तमाम तमाम चीजें इसमें मेंशन है, चाहे वो प्राइम मिनिस्टर्स के बारे में हो तमाम चीजें, या फिर सबके नेतृत्व के बारे में हो, कांग्रेस किस तरीके से अपना नेतृत्व जो है वो नहीं रहा उसके पास कोई नेतृत्व, जिसकी कमी आज भी देखने को मिलती है प्रद्युम्न।
हम्म।
जिस तरीके से ये पूरी आज भी अगर हम देखें तो जब हम बात करते हैं तमाम बड़े नेताओं के, तमाम वरिष्ठ नेताओं की जो कांग्रेस से जुड़े हुए हैं, वो भी इस बात की बात इस बात पर भी अपनी राय रखते हैं और ये बात कहते हैं।
हम्म।
और हर बार ये किसी से छुपा नहीं है कि हर बार कुछ समय बाद जो है नेतृत्व की कमी दिखाई देती है और हर बार एक सवाल उठता है कि अब कौन, अब नया अध्यक्ष कौन या फिर अंतरिम अध्यक्ष कौन।
हम्म।
तो ये चीजें बहुत अहम हैं जो कि दिखनी है।
बिल्कुल, जिस तरीके से आप जिक्र कर रहे हैं कि अब कौन, ये सवाल आज से कई साल पहले उठे थे, क्योंकि बीते समय की बात करते हैं हम तो प्रणब मुखर्जी को संकट मोचन का नाम दिया गया था कांग्रेस के लिए, क्योंकि कोई भी विपत्ति अगर कांग्रेस पर आती थी तो संकट मोचन के तौर पर प्रणब मुखर्जी सबसे आगे आते थे, क्योंकि उनको राजनीति का काफी अच्छा एक्सपीरियंस रहा था, जिसकी बदौलत वो आ, कोई भी अगर विपत्ति सामने आ रही है, कोई परेशानी सामने आ रही है तो वो जरूर कांग्रेस को बचाते थे। लेकिन उसके बाद जब उनकी अहमियत वहां पर नहीं की गई, जिस तरीके से वो अपनी राय भी रखते थे तो उसको सुना ढंग से नहीं जाता था। और अगर कांग्रेस की बात करते हैं, कार्यकर्ताओं की बात अगर सुनी जाए तो वो हमेशा यही कहते हैं कि हमारी सुनवाई नहीं होती है, जो ऊपर से ऑर्डर आते हैं उसको फॉलो करने के निर्देश हमको दे दिए जाते हैं। तो ऐसा भी गलत नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि कार्यकर्ता भी इस बात का जिक्र कर रहे हैं, प्रणब मुखर्जी भी अब जिक्र कर रहे हैं। जब एक राष्ट्रपति इस बात का जिक्र करता है तो उसमें कुछ ना कुछ सच्चाई तो जरूर हो जाती है। ऐसे में नेतृत्व की कमी ही रही है जिसकी बदौलत आज ये खस्ता हालत हो गई है कांग्रेस की।
कांग्रेस की जो हालत है उस जग जाहिर है कि जिस तरीके से चीजें बदली हैं कांग्रेस में, और साफ तौर पर अगर हम बुक की बात करें, प्रेसिडेंशियल ईयर की बात करें, तो प्रणब मुखर्जी ने ये बात साफ तौर पर कही है कि अगर जब से मैंने राष्ट्रपति की कुर्सी संभाली तब से ही नेतृत्व की कमी, तो यानी कि उन्होंने साफ तौर पर कहा कि नेतृत्व की कमी कांग्रेस में पहले से थी, जब उन्होंने कुर्सी संभाली उसके तुरंत बाद से जो है वो कमी खलने लगी, वो दिखने लगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ऐसे में बहुत अहम हो जाता है कि क्या कांग्रेस पार्टी कहाँ तक पहुंची है, आज के समय में कांग्रेस पार्टी का क्या वजूद है, और अगर नेतृत्व नहीं है तो आगे ये पार्टी अपने आप को कैसे ले जाएगी।
हम्म।
अच्छा प्रद्युम्न, इसमें एक चीज हम जरूर देखना चाहेंगे कि बहुत अहम हो जाता है कि एक विपक्षी पार्टी जरूर सामने खड़ी हो।
जी। हम्म। हम्म।
जब एक एक पार्टी जब एक राज कर रही है, अगर एक पार्टी पूरे तरीके से अगर केंद्र में है तो उसका विपक्ष जो है बहुत स्ट्रांग होना जरूरी है।
हम्म। हम्म।
ऐसा कहा जाता है कि अगर आपका विपक्ष स्ट्रांग नहीं है तो यानी कि केंद्र सरकार जो है, हाँ, तो वो केंद्र सरकार जो है वो बहुत अच्छे काम नहीं कर पाएगी, क्योंकि आपका आईना आपको दिखाना जरूरी है।
एक तरफी जीत। हम्म।
तो ऐसे में एक अच्छा विपक्ष होना बहुत जरूरी है। लेकिन कांग्रेस की अगर हम बात करें तो सही नेतृत्व ही नहीं है तो फिर एक स्ट्रांग विपक्ष होने की बात तो बहुत दूर की है।
हम्म।
तो ऐसे में प्रणब मुखर्जी की जो किताब है बहुत अहम है और बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो शायद लोगों ने सुनी भी नहीं है, देखी भी नहीं है, तो बहुत जरूरी है कि वो किताब पढ़ी जाए और तब समझा जाए कि आखिर ये राजनीति कहाँ तक है।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल, जिस तरीके से भारती आप जिक्र कर रही हैं, आपने दो बार इस बात का जिक्र कर दिया कि बुक जरूर पढ़नी चाहिए, तो हम लोग की तरफ से जरूर आपको दरख्वास्त रहेगी कि जिस तरीके से वो बुक सामने आई है, काफी विवादों में रही है और विवाद के बाद अगर कोई चीज बाहर निकल के आती है तो जरूर उसमें कुछ ना कुछ तो होता ही है। ऐसे में अगर आपका पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट है, बीते समय में क्या हुआ, किस तरीके से चीजें चली हैं, कांग्रेस में क्या हुआ, वो आपको जरूर पता लगेगा इस बुक में, जरूर आपको पढ़नी भी चाहिए।
तो ये किताब कटाक्ष जरूर है तमाम चीजों पे, तमाम नेताओं पे और तमाम बातों पर, पर बुक बहुत अहम है, पढ़नी चाहिए, देखनी चाहिए और काफी चीजें जो है सीखने को मिलेंगी, समझने को मिलेंगी और काफी गहरी बातें जो हैं जो नहीं पता है वो जानने को मिलेंगी। फिलहाल इस रिपोर्ट में, इस पूरी बातचीत में इतना ही। जुड़े रहिए Newz World India के साथ। अगर आपको हमारी ये पूरी बातचीत पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।